जिज्ञासु मित्रों, अभिनंदन है आपका Divya Srijan Spiritual टॉक्स में। शिव महिमा, शिव कथा हम श्रवण कर रहे थे। आइए उस कथा को आगे बढ़ाते हुए हम श्रवण करते हैं। भगवान भोलेनाथ ने अर्धनारीश्वर रूप धारण कर कर जिन दिव्य पुरुष और दिव्य नारी को जन्म दिया, वही मनु शतरूपा में, मनु और शतरूपा के रूप में अवतरित होते हैं धरती पर। इस मृत्यु लोक में, इस स्थूल जगत के संसार में, जहां पर स्थूल शरीर है, मनु शतरूपा के पुत्र और पुत्रियां होती हैं। उनमें से एक पुत्री देवी प्रसूति, जिनका विवाह प्रजापति दक्ष से संपन्न होता है। अब प्रजापति दक्ष की देवी प्रसूति के गर्भ से साठ कन्याओं का जन्म होता है। उन साठ कन्याओं में एक विशेष कन्या होती है जो कि स्वयं आद्या शक्ति की अवतार हैं। भगवान ने जैसी भविष्यवाणी की थी उसके अनुकूल देवी प्रसूति के गर्भ से और प्रजापति दक्ष के घर में एक कन्या का जन्म, जो कि स्वयं आद्या शक्ति का अवतार है, वो साक्षात शिव की शिवा है, उसने अवतार लिया। यूं तो साठ कन्याएं ही शक्ति का अवतार थी, परंतु उनमें विशेष रूप से आद्या शक्ति ने सती के रूप में जन्म लिया। अब देवी सती प्रजापति दक्ष की सबसे छोटी पुत्री थी या बड़ी पुत्री थी या बीच में थी, इसका विशेष कोई वर्णन शिव महापुराण में नहीं मिलता है। लेकिन देवी सती का जन्म हुआ और देवी सती जिनका स्वभाव ही था शिव से प्रेम करना, वो स्वभाव से ही, वो प्रकृति ही उनकी वैसी थी शिव से प्रेम करना। क्यों? क्योंकि वो शिवा थी, शिव की ही अंश थी। तो जो शिव का अंश है वो स्वयं को पूर्ण करने के लिए शिव के पास ही तो जाएगा। तो देवी सती के अंदर एक जन्म से, स्वभाव से ही एक शिव के प्रति प्रेम करना, ये उनकी प्रकृति थी। लेकिन प्रजापति दक्ष के मन में शिव द्रोह भरा हुआ था। उनके मन में शिव द्रोह भरा हुआ था। वो शिव के प्रति शत्रु भाव रखते थे और उनकी पुत्री सती शिव के प्रति प्रेम भाव रखती थी। अब परिवार में निश्चित रूप से इस बात को द्वंद्व तो भविष्य में होना ही था।
प्रजापति दक्ष की साठ कन्याएं जिनका विवाह उन्होंने देवताओं से, सप्त ऋषियों से संपन्न किया। भृगु, दधीची आदि ऋषियों से अपनी पुत्री का विवाह किया। चंद्रमा, इंद्र आदि देवताओं से भी अपनी पुत्री का विवाह किया। एक पुत्री जो बड़ी पुत्री थी उनकी विजया, उसका विवाह पितरों से किया। इस प्रकार से वर्णन आता है। क्योंकि वह सृष्टि सूक्ष्म लोक की सृष्टि हुआ करती थी, तो इसलिए वह समय अलग था। इस बात को आप समझना चाहते हैं कि ऐसा कैसे संभव है कि पितरों से, देवताओं से विवाह कर दिया जाए। ऋषि मुनियों से तो चलो थोड़ा समझ में आता है, लेकिन देवताओं पितरों से क्यों? क्योंकि वो उस समय वो सूक्ष्म लोक में रहने वाले देवतागण स्थूल होने का सामर्थ्य रखते थे और स्थूल में जो लोग हुआ करते थे वो भी सूक्ष्म में जाने का सामर्थ्य रखते थे, क्योंकि कर्म वासनाओं का जो प्रभाव था वो उतना व्यापक नहीं था जितना कि कलयुग में हो जाया करता है, वर्तमान समय में हो जाया करता है। इस कारण से सूक्ष्म लोक की गति को पकड़ना या पहचानना इतना कठिन नहीं था, सरलता थी उस समय। बाद में ये जटिलता बढ़ती गई, कर्म संस्कारों की जटिलता और युग परिवर्तन के साथ साथ गुणों के परिवर्तन के साथ साथ, गुणों के परिवर्तन से ही युग परिवर्तन होता है, ये भी ध्यान रखें। गुणों के परिवर्तन से ही युग परिवर्तन होता है। तो धीरे धीरे कलयुग में ये कठिन हो गया सूक्ष्म लोक को समझना या उसमें यात्रा करना, उसमें रहने वाले देवी देवताओं की शक्तियों को जान पाना मात्र योगी ही जान पाते हैं, प्रत्येक साधारण व्यक्ति के लिए संभव नहीं है। लेकिन उस समय की बात अलग थी, इस कारण से वहां पर ऐसे विवाह की चर्चा आती है। तो अब देवी सती जो कि शिव से प्रेम करती थी, भोलेनाथ से प्रेम करती थी, उनसे प्रेम करना ही उनका उनका एक प्रकृति थी, उनका स्वभाव था और स्वाभाविक रूप से वो उनसे प्रेम करती थी। अब हुआ क्या कि उन्होंने कठोर तपस्या की, भोलेनाथ को प्रसन्न किया और प्रसन्न करने के करके विवाह के लिए उनको राजी भी किया। लेकिन प्रजापति दक्ष कभी भी इस विवाह से संतुष्ट नहीं थे, इस विवाह से प्रसन्न नहीं थे। वो नहीं चाहते थे कि उनकी पुत्री का विवाह शिव से हो। वो शिव जिन्होंने उनके पिता के अहंकार रूपी सर को भी काटा, उन्हें दंडित किया, जिन्होंने ऐसा पिता को तो किया ही किया, और फिर साथ ही शिव जो है प्रजापति दक्ष की नजरों में सभ्य नहीं थे, क्योंकि वो वन में रहते थे, जंगल में, शमशान में और पहाड़ों पर, हिमालय की ऊंची चोटियों पर वो उनका निवास होता था, कैलाश पर्वत पर उनका निवास होता था। तो वो उन्हें एक सभ्य व्यक्ति नहीं जान पड़ते थे और कई कारणों से ऐसे कई क्योंकि जब व्यक्ति किसी से द्रोह करना चाहता है तो वो कई कारणों को अपने मन में विकसित स्वयं ही कर लेता है। तो प्रजापति दक्ष ने भी शिव द्रोह में अनेकों कारण विकसित कर रखे थे। अगर उनसे पूछ दिया जाए कि आप शिव से क्यों शत्रु भाव रखते हैं, शिव के प्रति क्यों शत्रु भाव रखते हैं, तो वो अपने पचासों कारण गिनवाने में समर्थ रखते थे। तो प्रजापति दक्ष के विरुद्ध जाकर सप्तऋषियों की सहायता से और सती ने भोलेनाथ से विवाह कर लिया। बाद में प्रजापति दक्ष को भी इस विषय में मंजूरी देनी ही पड़ी, क्योंकि यह विवाह ही ऐसा था, देवताओं की भी सहमति थी, इसलिए प्रजापति दक्ष उस समय कुछ न कह पाए। और सती का चुनाव शिव होना यह भी असाधारण था, क्योंकि कोई साधारण कन्या शिव को अपना पति नहीं चुनेगी, क्योंकि शिव के पास धन धान्य नहीं है, शिव के पास बड़े बड़े राजमहल नहीं है, शिव तो पहाड़ों पर रहने वाले, वनों में रहने वाले, शमशान में रहने वाले थे। अब हुआ क्या कि महादेव से सती का विवाह हो गया। देवी देवता तो सब प्रसन्न हो गए। प्रजापति दक्ष के मन में बहुत कुछ चलता रहा। उधर देवी सती की भी इच्छा थी कि मेरे पिता ये चाहते थे कि मेरा विवाह महादेव से ना हो, मेरा विवाह किसी देवी देवता या वैकुंठवासी विष्णु से हो, क्योंकि ये सभी लोग बहुत ही उत्तम स्थान पे रहते हैं। स्वर्ग लोक बड़ा ही सुंदर है, बड़ा ही भव्य है, वैकुंठ लोक भी चारों तरफ से चमकने दमकने वाला है, परंतु भोलेनाथ शिव वो तो पहाड़ों पर रहते हैं, वनों में रहते हैं, पर्वत पर रहते हैं, उनका ना कोई घर है, ना कोई महल है, ना कोई बाड़ी है, ना कोई परिवार है, ना कोई कुल है, ना कोई इस तरह की चीजें उनके साथ नहीं है और कोई वैभव उनके पास नहीं है। तो इसी कारण से मेरे पिता मेरे विवाह को लेकर दुखी रहते हैं। अब यह बात सती के मन में हमेशा रहती थी, सती के मन में यह बात हमेशा रहती थी। तो सती के मन में आता भी था तो वो भोलेनाथ से कभी कहती नहीं थी कि ऐसा ऐसा होना चाहिए, हमारे पास भी सुंदर महल होना चाहिए। नहीं, सती ने भी धीरे धीरे वो जीवन अपना लिया जो शिव का जीवन था, जो शिव की दिनचर्या थी, जो जीवन शैली थी, वनों में रहना, कभी शमशान में चले जाना, तो कभी भटकना, वन के अंदर खुले इतनी सर्दी में बर्फीली पहाड़ियों पर खुले में रहना, आसमान ही छत है, धरती ही फर्श बन चुकी है, ये पूरा संसार ही परिवार है, और साथ में जो है जीव जंतु भी रहते हैं, भूत प्रेत गण आदि भी रहते हैं, सर्प भी रहते हैं।
नंदी बैल भी रहते हैं। तो ऐसा परिवेश में सती को रहना पड़ता था, जबकि देवी सती का पालन पोषण तो राजघराने में हुआ, प्रजापति दक्ष के हुआ के यहाँ हुआ, हर सुख वैभव में हुआ। यद्यपि सती को कोई समस्या नहीं थी, लेकिन सती के मन में यह बात रहती कि मेरे पिता प्रसन्न नहीं है मेरे विवाह से। क्यों? क्योंकि शिव के पास किसी प्रकार का धन वैभव नहीं है। तो अब करे क्या? एक समय भोलेनाथ देवी सती को लेकर वैकुंठ में चले जाते हैं और वैकुंठ की भव्यता चकाचौंध को देखकर सती की आंखें चौंधिया जाती हैं। सती सोचती है कि यही अच्छा मौका है, मुझे भी कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे कि कैलाश पर भी वैकुंठ जैसा कोई सुंदर महल बन जाए। और ऐसी इच्छा को लेकर देवी सती ने जब भग, जब वो वापस आ गए कैलाश पर तो भगवान भोलेनाथ से कहा कि भगवान देखिए, भगवान विष्णु वैकुंठ के में रहते हैं और ऐसे वैकुंठ में कितने सुंदर स्थान पर रहते हैं, क्या यहां पर नहीं होना चाहिए सुंदर स्थान? आप शिव हैं, क्या आप विष्णु से कम हैं? आपके पास तो वैकुंठ से भी सुंदर स्थान होना चाहिए, लेकिन आप वनों में रहते हैं, पहाड़ों पर रहते हैं, कभी शमशान में रहते हैं। तो भगवान भोलेनाथ ने कहा कि हे देवी, तुम मायापति को नहीं जानती। श्री हरि श्री विष्णु साक्षात मायापति हैं। उनकी माया को देखकर अच्छे अच्छे ऋषि मुनि भी भ्रमित हो जाते हैं जब वो अपनी माया बिखेरते हैं। तो मुझे लगता है कि तुम भी अब उनकी माया जाल में फंस चुकी हो, इसीलिए ऐसी बातें कर रही हो। हे सती, ये संसार नश्वर है, अतः इसमें व्यर्थ की बहुत सारी चीजों को इकट्ठा करने की जो लिप्सा है, जो कामना है, वही तो दुख का कारण है। इसलिए हम कैलाश पर रहते हैं, जैसे रहते हैं वैसे ही ठीक है। हमें किसी की वैभव की या ऐसे महल की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन देवी सती ने जिद पकड़ लिया, हट पकड़ लिया कि नहीं, मुझे तो वैकुंठ से भी सुंदर स्थान चाहिए, वैकुंठ से भी सुंदर स्थान चाहिए। तो प्रभु का नियम है कि भाई तू जैसी कामना करता है, अगर उस कामना को तू बार बार करता है तो तेरी कामना पूर्ण कर दी जाएगी। अब भगवान ने कहा कि ठीक है सती, जब तुमने जिद पकड़ ही ली है कि तुम्हें वैकुंठ से भी सुंदर स्थान चाहिए तो मैं इसकी व्यवस्था करता हूं। भगवान ने कहा कि मैदानों को बुलाकर एक भव्य महल का निर्माण कराया। भव्य स्वर्ण महल कैलाश पर बन गया और देवी बड़ी प्रसन्न, वैकुंठ से भी सुंदर स्थान बन गया। देवी बड़ी प्रसन्न हो गई, इतनी प्रसन्न हो गई कि देवी सती ने घोषणा कर दी कि आज जो मुंह मांगा मा, मांगेगा उसे वैसा ही मिल जाएगा, मुंह मांगा ही उसे मैं दूंगी दान, जो भी आ जाए। अब लाइन लग गई मांगने वालों की, कई मैया जब दे रही है तो क्यों नहीं मांगेंगे लोग, देवी मैया साक्षात दे रही है। तो कई लोग मांगने के लिए आ गए।
लाइन लगी हुई है और उसी पंक्ति में कहते हैं कि, कि ऋषि आए, ब्रह्म ज्ञानी ऋषि पुलस्त ऋषि। पुलस्त ऋषि जैसी देवी के समक्ष पहुंचे, देवी ने कहा कि हे ऋषिवर, आप भी मांगिए, आप जो मांगना चाहते हैं मांग सकते हैं, मैं आपकी इच्छा, आपकी मनोकामना को तत्काल पूरी कर दूंगी। पुलस्त ऋषि ने कहा कि नहीं मैया, प्रभु की कृपा से, भगवान भोलेनाथ की कृपा से सब कुछ मेरे पास है, किसी चीज की कोई कमी नहीं है। और सबसे बड़ा तो वो आत्मज्ञान, वो आध्यात्मिक साधना जो वो जिसने वो प्राप्त कर लिया, अब उसे चाहिए क्या? बहुत कुछ उसको चाहिए भी नहीं। इसलिए हे देवी माँ, मुझे ऐसा कुछ नहीं चाहिए, मैं तो बस देखने आया था, दर्शन करने आया था कि शिव की शिवा ने कैसा रूप धारण किया है, उस आद्या शक्ति के दर्शन करने आया था। हे माते, तेरा दर्शन मुझे प्राप्त हो गया, मैं तृप्त हो गया और मुझे कुछ नहीं चाहिए। पुलस्त्य ऋषि आगे बढ़े। जैसी आगे बढ़े तो ऐसा प्रतीत हुआ जैसे पीछे से कोई धोती पकड़ के खींच रहा है। पुलस्त्य ऋषि ने देखा कि कौन भाई खींच रहा है पीछे से। पीछे मुड़कर देखा तो एक छोटा सा बालक जो कि पुलस्त्य ऋषि का पोता है, पुलस्त्य ऋषि का पोता है, वो उनकी धोती को खींच रहा है। और जब खींच रहा है तो पोता, उसका नाम पुलस्त्य के पुत्र वृषवा, और वृषवा की एक पत्नी इडविडा, राजकुमारी इडविडा से उनका विवाह हुआ और उनका पुत्र था कुबेर। ये अलग बात है कि वृषवा ने दो विवाह किए थे। दूसरा विवाह गंधर्व विवाह किया था, उन्होंने राक्षसी कैकसी से विवाह किया था। तो लेकिन ये कुबेर थे जो उनके धोती को खींच रहे थे। अब धोती को जब कुबेर खींच रहे थे तो पुलस्त्य ऋषि ने कहा कि क्या हुआ? तो वो बालक रोने लगा। उसने कहा कि दादाजी, आपको तो कुछ नहीं चाहिए, लेकिन मुझे तो कुछ चाहिए। देवी ने कहा कि अच्छा बालक बताओ, तुम भी ऋषि पुत्र हो, बताओ तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हारी क्या मनोकामना मैं पूर्ण कर दूं? तो कुबेर ने कहा कि मैया, जो मांगूंगा क्या मुझे मिल जाएगा? तो देवी ने कहा कि अवश्य मांगो तो सही, तुम जो मांगोगे मैं वही दे, दे दूंगी, क्योंकि मैंने ऐसा वचन दिया है। तो कुबेर ने कहा कि मैया, वचन तो दिया है, लेकिन मुझे भी वचन दे कम से कम कि जो मांगूंगा वो निश्चय ही मिल जाएगा। माता ने कहा कि अरे चल, मैं तुझे भी वचन देती हूं कि तू जो मांगेगा वैसा ही मिलेगा। कुबेर ने कहा कि अब ठीक है, अब वचन दे दिया है तो तू अपने वचन को तो नहीं ठुकराएगी। इसलिए हे माता, अगर तू आज मुंह मांगा दान दे रही है तो मैं तुझसे यह स्वर्ण महल मांगता हूं जो तूने भगवान शिव से हट कर कर इस कैलाश पर बनवाया है। तू यह स्वर्ण महल मुझे दे दे दान में। जैसे ये कहा, सती के पैरों तले की जमीन खिसक गई।
देवी ने कहा कि चल, अब तो तूने मांग दिया है तो मुझे देना पड़ेगा। इतना हट कर कर भोलेनाथ से बनवाया, लगता है कि हमारे भाग्य में महल के अंदर रहना लिखा नहीं है। ये वन ही अच्छा है, ये पर्वत ही अच्छा है, हम इसी पर अपना दिन गुजारेंगे। सती ने मन ही मन निश्चय कर लिया और कुबेर को वो स्वर्ण महल जो इतना हट करके मंगवाया, बनवाया था अपने पिता को प्रसन्न करने के लिए कि ताकि पिता देखेंगे तो फिर वो प्रसन्न हो जाएंगे कि हमारे पास वैकुंठ से भी सुंदर स्थान है। तो अब दान दे दिया, कुबेर ने मांग दिया तो दान तो देना ही था, जब वचन दे रखा था तो दे दिया। लेकिन सती मन ही मन, देवी सती दुखी हो गई और माता सती ने कुबेर को मन ही मन श्राप भी दिया कि जा कुबेर, अगर यह स्वर्ण मेरे पास नहीं टिका तो तेरे पास भी नहीं टिकेगा, तुझसे कोई छीन कर ले जाएगा और जो तुझसे छीन कर ले जाएगा, देखना एक दिन एक वानर आएगा और इस पूरे स्वर्ण महल को जलाकर राख कर देगा। ऐसा श्राप भी मन ही मन उसे प्रदान कर दिया। कुबेर उस स्वर्ण महल को लेकर चल दिया, चल दिया, स्थापित किया अपने स्थान पर ले जाकर, कहते हैं, और वहां का राजा बनकर कुबेर रहने लगे। लेकिन कुबेर का सौतेला भाई रावण, कैकसी पुत्र रावण, विश्रवा और कैकसी का गंधर्व विवाह हुआ। इसके पीछे भी एक कथा आती है, रावण के जन्म की कथा। कैकसी ने क्यों गंधर्व विवाह किया विश्रवा से? क्या कारण था? क्योंकि एक ऐसे पुत्र चाहिए था जो कि ब्राह्मण अंश से पुत्र हो, लेकिन उसकी मां राक्षसी कुल से हो, तभी जाकर वो पूरे राक्षस कुल के लिए कुछ कर सकता है। और तभी रावण का जन्म हुआ। रावण को पता चला कि उसके बड़े भाई कुबेर के पास जो है बहुत धन है, स्वर्ण महल आ गया है, तो क्यों ना उसे छीन लिया जाए। और उस समय बलपूर्वक रावण ने कुबेर से स्वर्ण महल छीनकर और कुबेर को श्रीहीन कर दिया, धन विहीन कर दिया। लेकिन तब कुबेर भगवान भोलेनाथ की शरण में जाते हैं और उस समय मान सरोवर की सारी संपदा भगवान कुबेर को दे देते हैं और कहते हैं कि जब तक तुम मान सरोवर में हो तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इसलिए हे कुबेर निश्चिंत होकर यहां पर रहो, मेरी शरण में रहो। और कुबेर ने मान सरोवर को ही अपना निवास स्थान बना लिया संपूर्ण धन वैभव के साथ। अब रावण से भी अधिक धन वैभव उन्होंने पुनः भगवान शिव की कृपा से एकत्र कर लिया। लेकिन रावण की आंखों में कुबेर का धन हमेशा खटकता रहता। कुबेर को धन का देवता घोषित किया।
भगवान भोलेनाथ ने कुबेर को धन का देवता घोषित किया, लेकिन रावण इस उपलब्धि से हमेशा ही ईर्ष्या करता। रावण का संपूर्ण जीवन कुबेर से ईर्ष्या करने में बीत गया और रावण ने कुबेर की से स्वर्ण महल छीन लिया जो कि लंका में था, और लंका में खुद राज करने लगा। लंका का राजा बन गया, जो कि उसका अपना अधिकार नहीं था। उस लंका और उस स्वर्ण महल के असली राजा जो थे वो स्वयं कुबेर थे। और उधर कैलाश पर देवी सती का मन अशांत रहने लगा कि इतने मन्नत से, इतने हट से एक महल बनवाया और वो भी चला गया। भगवान शिव तरह तरह से देवी को समझाने का प्रयास करते हैं और आगे की कथा हम अगले दिन श्रवण करेंगे। धन्यवाद।
Divya Srijan के इस चैनल पर भारतीय दर्शन शास्त्र, योग, अध्यात्म और आयुर्वेद जैसे मानव कल्याणकारी विषयों पर चर्चा होती है। अतः इस चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करके इसे आगे बढ़ाने में सहयोग करें। बेल आइकन टच करके हमारे आगे आने वाली वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशंस में प्राप्त करें और कमेंट करके आप इन विषयों पर अपने प्रश्न भी पूछ सकते हैं। धन्यवाद।